ये कहानी एक ऐसी लड़की की है जिसे पता चलता है कि उसका बॉइफ्रेंड उसकी सबसे अच्छी दोस्त के साथ संबंद बना रहा है वो पागल हो जाती है और उससे बदला लेने का फैसला करती है मुवी की शुरुवात में हम किसी को से डिर सिंग से मैसेजस टाइप करते हुए देखते हैं और फिर एक बच्ची को पानी में डूपते हुए दिखाया जाता है फिर हम एक आदमी को देखते हैं इसका नाम कैविन है जो टकला है लिक्विन होट है उसे एक चेर से बांदा सेडी कह रही है वही जो तम मेरे साथ करने यहां आई हूँ फेवों से कोई पिल्स खिलाती है जो असल में स्लेपिंग पिल्स है सेडी कहती है मैं तुम्हारा फोन ड्रायर से नहीं सुखाना चाहती थी तुम बहुत नौटी मैसेजिस करते हो लेकिन उतनी तेजी से उन्हें ट्लीट नहीं करते देखो उन मैसेजिस की वजह से आज तुम्हारे साथ क्या होने वाला है मूवी 28 गंठे पीछे चली जाती है जहां हम सेडी को उसकी बेस्ट फ्रेंड जैनिफर के साथ देखते हैं सेडी एक बार्टेंडर के साथ फ्लेट कर रही है जैनिफर कहती है किस इस पार केविन उसे शाधी के लिए प्रिपोस्स कर सकता है. जैनिफर कहती है क्याइज चैनिफर को उससे जलन हो रही है क्योंकि वो सैडी से शाधी करना चाथी है. सैडी कहती है सौरी डार्लिंग हम दोनों ही गेन नहीं है वो जैनिफर से promise करती है कि जैनिफर उषकी maid of honor बनेगी लेकिन ये सब सुनकर जैनिफर को बिलकुल अच्छा नहीं लगता फिर हम सैडी को कैविन के साथ देखते हैं वो दोनों एक खुबसूरत विला में छुट्या मनाने आए हैं ये विला दरासल कैविन का है कैविन को सिगार पीने की आदत है सैडी कहती है इतना पियोगे तो तुम्हीं cancer हो जाएगा कैविन कहता है वो सिगार के धुए को अंदर तक नहीं लेता और सिगार सिग्रेट से कम खतरनाक है तरासल सैडी को सिग्रेट की लथ है उसके बाद सैडी केविन को सिद्धियूस करने लगती है और अपनी ड्रेस उतार कर जील की तरफ भाग जाती है कैविन भी उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भागता है तब ही सैडी को इल्यूजन्स होने लगते हैं जिसमें उसे एक बच्ची पानी में डूपती हुई दिखाई देती है फिर जील के अंदर जाकर अपनी पैंटी उतार कर उसे गोल गोल खुमा कर फेक देती है यह दे कर सैडी अजीब बहेव करने लगती है वो केविन के पास आती है और पूछती क्या तुम मुस्के से प्यार बेबी सैडी पूछती है क्या तुमने कभी मुझे धोका दिया है कैविन कोई जवाब नहीं देता वो कहता है क्या बच्चों की तरह बाते कर रही ओ आओ मेरे पा सेडी कहती है कि मैंने सुना है इन दवाईयें को खाने से इंसन पागल हो जाता है फिर वो केविन के ऊपर चड़ कर उसकी पैंट्स खोल कर उसे जोड जोड से ओरल देकर काटने लगती है और फिर पैपर इस्प्रेय लेकर केविन की आँखों में डाल कर एक डंडे से केविन उसने जैनिफर को भेजे थे और जैनिफर की मैजिक पूसी की तारीफ की थी और लिखा था कि वो सेडी से इस वीकेंड पर ब्रेक अप कर लेगा सेडी पूछती है तुम मुझसे इस वीकेंड के कौन से पार्ट में ब्रेक अप करने वाले थे हनी जब हम 10-15 बार इंटिमे करना चाहती है तब ही जैनिफर को मेसे आता है जिसमें लिखा होता है कि वह आज कुछ एकस्ट्रॉण नॉट्टी पहनने वाली है जाथा है उसने कुछ मेसेजे ते लेकिन वह गलती थी सेडा के फोन से जैनिफर को मैसेज भेज़ती है कि सेडी और कैविन अलग हो गई है और जैनिफर को उसी जगह बुलाती है, सैडी केविन को बैडरूम में ले जाती है, उसे बिस्तर से बांग देती है, और उसका गला घोडती है, फिर मोम बत्ती और गुलाब के पंखुडियों, और साथ ही जैनिफर के लिए को शैंपेन रख कर रूमेंटिक महाल बनाती है, और फिर से लीथियम खाती है, कैविन कहता है, ये हमारे होने वाले बच्चे के लिए ठीट नहीं है, सैडी कहती है, कि मेरी मॉम हमेशा ड्रक्स लिया करती थी, जब मैं पेट में थी तब भी, देकिन देखो, मुझे कुछ नहीं हुआ, मैं एकदम फिट हूँ, तभी जैन जैनिफर कैविन के ऊपर बैठती है, और अपने हाथों को हैंड कफ से बांधने लगती है, सैडी उसके गले में कुट्टे का पट्टा डाल कर कहती है, बैट डॉग, सैडी जैनिफर के सारी कपड़े उतायकर उसे बाथ टम में बैठाती है, और कहती है, कैविन को साफ सु जॉद्धी से बनता है सैड़ी जैनिफर के कुत्टे को माहिक्र वेव में पकाने की दमकि देती है अगर केविन उसकी बात mee मानेगा तो सड़ी कहती है कि अब उन्हें उसकी पीठ के पीछे ऐसा करने की जरूत नहीं है केविन मान केविन का गार्डन में बाडवी क्यों बन रहा है उतनी दिर में केविन खुद की रस्यां खोल का जैनिफर से कहता है कि उसके बैडरूम में पिस्टल है जैनिफर कहती है अब मुझे तुमसे कुछ लीना देना नहीं है जा कर पिस्टल लेकर आओ केविन कहता है बेबी अब मुझसे ऐसे बात करोगी वो उपर जाता है लेकिन सैडी कैविन को पिश्टल डूरते वे पकड़ लेती है उसके बाद वो नीचे आती है जैनिफर सैडी से कहती है कि उसे कैविन से कुछ लीना देना नहीं है तू अपना बॉइफेंड अपने पास रख और भगवान के या निपटली फिर वो कैविन के पास आती है और कहती है तुम्हें हमारी फेवरेट मुवी का फेवरेट सीन याद है ना वो हतोड़े से कैविन के पैर का एंकल तोड़ देती है और यही सीन कैविन का कभी फेवरेट हुआ करता था तूटी हुए एंकल को देख सैडी को उ मेंगी सरफ जैनिफर को उसके बच्पन के कुत्ते की कहानी सुनाथी यह उसके पापज लेता वो पपी से प्यार करती थी वो पपी को प्हार यह सुद्धिटिधी पिया इसलिए ने दूबो कर मार दिया औरफ एज़्चे को बेहन के थे जायर झें टूंऑ दुबो कर मार डाला था फिर वो जैनिफर की स्माइल और दातों की तारीफ करती है और कहती है तुम बहुत सुंदर हो और उसका एक दात निकाल देती है वहाँ कैबिन को बैट से बांदा हुआ है और वो अपने पैर से फोन उठाने के कोशिश कर रहा है नीचे सैडी उसके चाय बना रही है और कहती है देखो मैंने कितनी सुंदर पूल का ड्रेस पहनी है वह उपर आती है और कैबिन को फोन के साथ खेलते वे देख लेती है और फिर वो उसकी आखों में इलेक्ट्रिक शॉक देती है और अपने हाथों से उसे चाय पिलाती है सैडी जैनिफर को ए बूप्स का मज़ा खूराती और कहती है कोई भी तुम्हें पसंद नहीं करता सब्टुम्हें पागल समझते हैं। यह सब सुनक यहनीफर का गला दबाने लगती है लेकिन उसे माण नहीं पाती वह कार से रेंच लेने जाती है तब यह वहां पोलिस आ जाती है सैडी कहती है उसकी कार खराब हो गई थी पुलिस उसे बताती है कि एक कृमिनल जेल से भाग गया है सामधान रहो पुलिस को क्या पता ये लॉंडिया तो उस क्रिमनल से भी जादा बड़ी वाली क्रिमनल है कभी पीचे से जनीफर आ जाती है और पुलिस को अवाज लगाने लगती है लेकिन एक ट्रॉक उसे कुचल देता है सैडी इसे देखकर कहती है ओ माई गॉड भगवन सच में होता है सैडी वहाँ से चली जाती है और उसी क्रिमिनल को रास्ते में लिफ्ट मांगते वे देखती है वो से कार में बठाती है और उसके साथ घपा घप करती है और फिर उसे मार देती है और कार को उस क्रिमिनल सहित घर ले आती है घर पर उसे कैविन नहीं मिलता वो से ढूडने सैड़ के पीछे आती और केविन का सर मोटर पर दे उसे ँसे मागा डालती है। कहती है मैंने तुम्हें माफ किया वह से पपी देती है तभी केवेन उसका गला पकड़ता है और वापस मर जाता है सैडी सेट करती है अपनी उंगलियों को जखमी करती है औप पुलिस को फोन करके कहती है कि एक क्रिमनल ने उसके साथ बलातकार किया और उसके बॉइफ्रेंड को मा डाला और फिर पुलिस आती है और उसे पूछती है कि क्या आप प्रेगनेंट है क्योंकि उन्हें क्रैम सीन से कुछ ऐसी दवाईयां मिली है जो प्रेगनेंट और देखाती है सेडी कहती है नहीं वो pregnant नहीं है मतलब वो कैविन का पोपट बना रही थी एक पुलिस वाला जैनिफर के डॉग को ले कराता है सेडी ऐसा शो करती है जैसे वो उसका डॉग है लेकि डॉग सेडी के पास आने से डरता है सेडी पुलिस से पूछती है कि क्या वो वही क्रिमिनल था जो जैसे भाग गया था पुलिस कहती है हाँ कुछ महीने बाद सेडी का एक नया बॉइफरेंड है वो एक वेटरस से बात कर रहा है सेडी उस वेटरस के बम देखकर कहती है नाइस एस लड़का कहता है सेडी तुम बहुत सुन्दर हो सेडी पूछती है तुम मुझे कभी चीट तो नहीं करोगे लड़का कहता है कभी नहीं सेडी कहती है अगर ऐसा हुआ तक मैं तुम्हें मा डालूंगी और हसती है दूसी तरफ वही waitress दूसरी waitress के साथ बात कर रही हैं और वो उसे कहती है सारी cute लड़कों के girlfriend क्यों होती हैं जिस पर वो waitress जवाब देती है वो ज़्यादा देर तक उसकी girlfriend नहीं रहने वाली और फिर उसी उसी लड़के का मैसेज आता है और movie खतम हो जाती है So guys, अगर आपको आज की मुवी का explanation पसंद आया हो, तो comment box में लिके ज़रू बताईगा मिलते हैं next video में, तब तब अपना ख्याल रखें